हैलो दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने Kacha 8 ganit अभ्यास 6a का पहले से पहला क्वेश्चन से तीसरे क्वेश्चन तक हल किए थे। आज इस वीडियो में हम चौथा क्वेश्चन हल करने जा रहे हैं। चौथा है, निम्नांकित संख्याओं में से सात, ग्यारह और तेरह से विभाज्य संख्याओं को छांटकर अलग कीजिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं सात और ग्यारह और तेरह विभाज्य होने वाली संख्याएं। तो देखते हैं दोस्तों, सात से विभाज्य का नियम है, इकाई में एक से गुणा करते हैं, दहाई में तीन से गुणा करते हैं, सैकड़ा में दो से, हजार में माइनस एक से और दस हज़ार में माइनस तीन से और लाख में माइनस दो से गुणा करते हैं। उसके बाद उसको जोड़ते हैं। तो चलिए देखते हैं सात से कौन कौन सी संख्या विभाज्य होंगी। तो देखते हैं सात से होगा विभाज्य तीन लाख उनतीस हज़ार छः सौ तेईस। कैसे विभाज्य होगा चलिए देखते हैं। इकाई में कितने से गुणा करेंगे हम, एक से, तो हो जाएगा तीन एक कम तीन। और दहाई में कितने से गुणा करेंगे हम, तीन से। दहाई में कितने से गुणा करते हैं, तीन से, तो तीन दूनी छः, इसमें हो जाएगा छः। उसके बाद सैकड़ा में किससे गुणा करते हैं हम, दो से, तो छः दूनी बारह। उसके बाद हज़ार में कितने से गुणा करते हैं, माइनस एक से, तो नौ एक कम नौ, माइनस का नौ। उसके बाद इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, दस हज़ार में कितने से गुणा करेंगे हम, माइनस तीन से, तो माइनस तीन से गुणा करेंगे दो में, तो तीन दूनी छः, माइनस का छः। अब उसके बाद लाख में कितने से गुणा करते हैं, माइनस दो से, तो माइनस दो से गुणा करेंगे दो तीन में, तो हो जाएगा तीन दूनी छः, माइनस का छः। उसके बाद क्या करते हैं, जोड़ते हैं, तो माइनस का छः प्लस माइनस के छः प्लस माइनस का नौ प्लस बारह प्लस छः प्लस तीन। तो सबसे पहले इसको हम खोलेंगे ब्रैकेट, छः प्लस प्लस माइनस माइनस छः प्लस माइनस माइनस नौ प्लस का बारह प्लस का छः प्लस का तीन। अब दोस्तों यहाँ देखिए, ये माइनस का है, ये माइनस का है, तो हो जाएगा छः छः बारह, माइनस का बारह माइनस नौ <clears throat> और प्लस का बारह और प्लस इसमें छः और तीन जोड़ेंगे नौ हो जाएगा। उसके बाद ये माइनस का नौ है, प्लस का नौ है, तो ये हो जाएगा हमारा कैंसिल। और माइनस का बारह है, माइनस प्लस का बारह है, तो होगा कैंसिल, तो बचेगा जीरो। तो इसलिए हमारी संख्या बत्तीस तीन लाख उनतीस हज़ार छः सौ तेईस सात से विभाज्य हो जाएगी, अर्थात कट जाएगी।
अब दोस्तों दूसरी ए वाली सात से विभाज्य होगी, देखते हैं कैसे ये भी विभाज्य होगी। यह दिया है पच्चीस हज़ार एक सौ उन्यासी, तो ये कैसे विभाज्य होगी देखते हैं हम। इकाई कितना है? नौ, नौ किससे होता है गुणा? एक से, नौ एक कम नौ। दहाई में गुणा होता है तीन से, तो सात त्रिक इक्कीस। उसके बाद सैकड़ा में दो से गुणा होगा तो दो एक कम दो, और हज़ार में कितने से गुणा होता है? माइनस का एक से, तो पाँच एक कम पाँच, माइनस का पाँच। उसके बाद दस हज़ार में कितने से गुणा होगा? माइनस का तीन, तो जब माइनस का तीन दूनी छः, तो माइनस का छः। उसके बाद क्या करते हैं हम? योग, योग जोड़ेंगे तो माइनस का छः प्लस अब ये माइनस का पाँच है प्लस दो प्लस इक्कीस प्लस नौ। अब माइनस का छः माइनस का छः प्लस माइनस माइनस पाँच प्लस उन इक्कीस नौ तीस, तीस दो बत्तीस। उसके बाद इसको छः पाँच ग्यारह प्लस का बत्तीस। अब बत्तीस में से ग्यारह घटाएंगे तो बचेगा हमारा दो में से एक गए एक, और ये बचेगा ये दो, और उसके बाद तीन में से एक गए दो, तो इक्कीस आएगा। तो सात त्रिक इक्कीस, इसलिए दो हज़ार सॉरी दो पच्चीस हज़ार एक सौ उन्यासी हमारी सात से विभाज्य हो जाएगी। अब दोस्तों अगली कुछ अगली संख्या है पच्चीस हज़ार एक सौ सैंतीस, ये भी सात से विभाज्य होगी। देखते हैं कैसे। इक्कीस में कितने से गुणा करते हैं? एक से। जब सात में एक से गुणा करेंगे हो जाएगा सात। अब दहाई में करते हैं तीन से, तो तीन त्रिक्का नौ। सैकड़ा में करते हैं दो से, दो से करेंगे तो दो एक कम दो। अब हज़ार में करते हैं माइनस एक से, माइनस एक से, तो पाँच एक कम माइनस का पाँच। अब दस हज़ार में करेंगे माइनस का तीन से, तो तीन दूनी छः, माइनस का छः। उसके बाद इसका करेंगे योग, माइनस का छः प्लस माइनस का पाँच प्लस का दो प्लस का नौ प्लस का सात। अब देखते हैं ये प्लस माइनस का छः प्लस माइनस माइनस पाँच प्लस सात, सात दो नौ, नौ नौ अट्ठारह। उसके बाद इसमें देखते हैं छः और पाँच कितना होगा? ग्यारह प्लस का अट्ठारह। दोस्तों ग्यारह में से अट्ठारह में से ग्यारह गए बचेगा सात। अब सात से सात विभाजित हो जाएगा, विभाजित हो जाएगा, विभाज्य अर्थात कट जाएगा। तो इसलिए पच्चीस हज़ार एक सौ सैंतीस हमारी सात से विभाज्य हो जाएगी। अब दोस्तों देखते हैं तेरह से विभाज्य होने संख्याएं कौन विभाज्य होने वाली संख्या देखते हैं। यह है इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, तिरसठ हज़ार दो सौ इकहत्तर तेरह से विभाजित हो जाएगी। देखते हैं कैसे। इकाई में तीन एक माइनस एक से गुणा करेंगे तो माइनस एक से गुणा करेंगे हो जाएगा माइनस का एक। दहाई में तीन से गुणा करेंगे तो सात त्रिक इक्कीस। उसके बाद सैकड़ा में चार से गुणा करते हैं तो चार दूनी आठ। उसके बाद हज़ार में कितने से गुणा करेंगे? एक से, तो तीन एक कम तीन। और दस हज़ार में माइनस का तीन से गुणा करेंगे, छः तिरिक अट्ठारह, माइनस का अट्ठारह। उसके बाद दिया दे करते हैं फिर तथा योग करते हैं। योग दिया हमको तथा योग करते हैं, तो योग करेंगे इसका माइनस का अट्ठारह प्लस का तीन प्लस का आठ प्लस का इक्कीस प्लस माइनस का एक, माइनस का अट्ठारह प्लस का तीन प्लस का आठ प्लस इक्कीस प्लस माइनस माइनस का एक। अब देखते हैं इसको, ए माइनस माइनस का अट्ठारह है, माइनस का ए प्लस का तीन है, तो घटेगा बच अट्ठारह में से तीन गए तो बचेगा माइनस का पंद्रह। उसके बाद ए ए प्लस का ए प्लस का जुड़ेगा, इक्कीस में आठ जोड़ेंगे तो हो जाएगा आठ एक नौ, उसके बाद ये बचेगा दो और माइनस का एक। अब ये प्लस माइनस का पंद्रह है प्लस का उनतीस है तो हमारा घटेगा। तो अब दोस्तों पंद्रह में से उनतीस चला जाएगा तो बचेगा चौदह और माइनस का एक, चौदह में से एक जाएगा तो बचेगा तेरह, तो तेरह तेरह कम तेरह, तो मतलब अर्थात तेरह से तेरह विभाजित हो जाएगा। तो इस इसीलिए तिरसठ हज़ार दो सौ इकहत्तर तेरह से विभाज्य संख्याएं हैं। अब दोस्तों चार लाख बानवे हज़ार आठ सौ पंचानवे ये भी तेरह से विभाजित हो विभाज्य हो जाएगी। देखते हैं कैसे। अब तेरह से विभाज्य होने संख्या कैसे पता करेंगे, माइनस एक से गुणा करेंगे इकाई में तो माइनस का पाँच हो जाएगा, और दहाई में तीन से गुणा करेंगे तो नौ तिरिक सत्ताईस। उसके बाद सैकड़ा में गुणा करेंगे चार से तो चार अठे बत्तीस, चार अठे बत्तीस। अब हज़ार में कितने से गुणा करेंगे एक से, तो दो एक कम दो। अब दस हज़ार में माइनस का तीन से गुणा करेंगे तो नौ तिरिक सत्ताईस, माइनस का सत्ताईस। उसके बाद लाख में माइनस का चार से गुणा करेंगे तो चार चौके सोलह, माइनस का सोलह। उसके बाद क्या कहते हैं योग, योग अर्थात जोड़ करेंगे तो पहले माइनस का सोलह प्लस माइनस का सत्ताईस प्लस दो प्लस का बत्तीस प्लस का सत्ताईस प्लस का माइनस पाँच। अब फिर हल करेंगे इसको, माइनस का सोलह प्लस माइनस माइनस सत्ताईस प्लस बत्तीस दो, अरे ये पहले इसी तरह हम लिख लेंगे, पहले इसको बत्तीस प्लस सत्ताईस, अब ये प्लस माइनस पाँच प्लस माइनस माइनस तो हो जाएगा पाँच। अब देखते हैं इसको हम, ये माइनस का सोलह है, ये माइनस का सत्ताईस है। ये यहाँ देखिए, ये माइनस का सत्ताईस है, ये प्लस का सत्ताईस है, तो ये हो जाएगा हमारा कैंसिल। उसके बाद ये माइनस का सोलह है, ये प्लस का दो है, तो घटेगा हमारा, बचेगा माइनस का सोलह में से दो गए माइनस का चौदह, उसके बाद प्लस का बत्तीस और माइनस का पाँच, तो चौ बत्तीस में से चौदह माइनस चौदह घटाएंगे तो बचेगा अट्ठारह, उसके बाद माइनस का पाँच है तो पाँच हो जाएगा। उसके बाद अट्ठारह में से पाँच गए तेरह, तेरह भी तेरह कम तेरह, इसलिए चार लाख बानवे हज़ार आठ सौ पंचानवे विभाज्य संख्याएं हैं।
तेरह से।
अब ग्यारह से विभाज्य होने विभाज्य होने से वाली संख्याएं हैं इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार अड़तीस हज़ार छः सौ बत्तीस। ये किस प्रकार से ग्यारह से विभाज्य होगी, चलिए देखते हैं। ग्यारह से विभाज्य होने का नियम होता है सम स्थानों का स्थानीय मान का योग माइनस विषम विषम स्थान स्थान के स्थानीय मान का योग। तो सम क्या है? सम है दो, ये दो है, इस पे ये यहाँ दो है, उसके बाद ये दो तीन चार, तो आठ तीन ग्यारह। और विषम क्या है? विषम है तीन तीन छः, उसके बाद दो, तो तीन छः तीन नौ दो ग्यारह, तो ग्यारह में से ग्यारह गए जीरो। अब इसमें देखते हैं सम मतलब होता है, सम मतलब दूसरी जगह ए वाली सम है, एक दो, उसके बाद तीन, ये सम नहीं है विषम है, उसके बाद चार विषम है। उसके बाद यहाँ देखते हैं विषम देखते हैं तीन एक विषम है, उसके बाद छः विषम है, तीन पे है, उसके बाद पाँच पाँच पे है, तो ये विषम है। तो इसका और इसका योग तो हो गया ग्यारह, तो ग्यारह में से ग्यारह गए जीरो, तो इसलिए ग्यारह से विभाज्य संख्या है अड़तीस हज़ार छः सौ बत्तीस। ये हो गया हमारा आंसर। अब ये पच्चीस एक सौ उन्यासी मतलब पच्चीस हज़ार एक सौ उन्यासी भी ग्यारह से विभाज्य हो जाएगी। देखते हैं कैसे। हमको पता है ग्यारह से विभाज्य होने का नियम होता है सम स्थानों का स्थानीय मान। सम कौन संख्या है? ये दो पे है और ये चार पे है, तो इसका योग कितना होगा? सात पाँच बारह, उसके बाद माइनस विषम संख्याओं का विषम अंकों का योग, ये विषम है दो, उसके बाद यहाँ तीन, ये पाँच, तो दो एक तीन और नौ तीन तीन बारह, तो नौ तीन बारह, तो बारह में से बारह गए जीरो, इसलिए पच्चीस हज़ार एक सौ उन्यासी भी ग्यारह से विभाज्य संख्याएं हैं। अब दोस्तों छियानवे दो सौ तिरासी भी ग्यारह से विभाज्य होगी, देखते हैं कैसे। पहले हमको पता है कि सम स्थानों का योग, तो एक दो, दो सम है, उसके बाद तीन चार, चार सम है, तो आठ और छः कितना होगा, मतलब सम स्थानों का योग कितना होगा, आठ छः चौदह, उसके बाद घट माइनस का विषम संख्याओं का योग, तो विषम क्या है, एक, ये तीन और ये पाँच, मतलब नौ और दो जोड़ेंगे नौ दो, नौ दो ग्यारह, और ग्यारह में तीन जोड़ेंगे हो जाएगा चौदह, तो चौदह में से चौदह गए जीरो, ये भी ग्यारह से विभाज्य हो जाएगा। तो इसलिए इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार छियानवे हज़ार दो सौ तिरासी ग्यारह से विभाज्य संख्याएं हैं। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन है, निम्नांकित संख्याओं में पाँच से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। चलिए ज्ञात करते हैं। पहला दिया है आठ हज़ार चौंतीस, तो इसको भाग देंगे तो शेषफल ज्ञात करना है, तो भाग देंगे तो पाँच एक कम पाँच, पाँच दो दस ज़्यादा हो जाएगी, तो पाँच एक कम पाँच, आठ में से तीन गए, सॉरी आठ में से पाँच गए तीन, और जीरो उतारेंगे तो बनेगा पाँच छः तीस, पूरा पूरा कैंसिल हुआ तो उतारेंगे क्या तीन, तो तीन में नहीं जाएगा, तो दो संख्या एक बार उतरे, मतलब दो संख्या एक ही बार में उतरेगी तो बढ़ाएंगे जीरो, तो फिर चार उतारेंगे तो पाँच छः तीस, अब चार बचा, उसके बाद तो शेषफल बराबर कितना बचा, शेषफल, शेषफल बराबर चार। अब दूसरे, अब दोस्तों सत्तानवे हज़ार चार सौ छियालीस को भाग देंगे पाँच से, शेषफल देखते हैं कितना आएगा, पाँच, सॉरी पाँच एक कम पाँच, पाँच दो दस ज़्यादा हो जाएगी, पाँच एक कम पाँच, तो नौ में से पाँच गए चार, अब सात उतारेंगे तो पाँच नौ पैंतालीस और पाँच पाँच आठ चालीस, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच तो पाँच नौ पैंतालीस, तो सात में से पाँच गए दो, अब उतारेंगे चार, तो पाँच के पहाड़ा पढ़ो चौबीस हज़ार नौ पाँच, पाँच छः पाँच दो दस, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौक बीस, पचास पच्चीस ज़्यादा हो जाएगी, तो पाँच चौक बीस, तो चार उतरे, उसके बाद बचा कुछ नहीं, फिर चार उतारेंगे तो पाँच आठ पाँच चौक बीस, पचास पच्चीस, पाँच छः तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच आठ चालीस, पाँच नौ पैंतालीस ज़्यादा हो जाएगा, पाँच आठ चालीस, तो चार बचा, उसके बाद छः उतारेंगे, फिर नौ बार ले जाएंगे, पाँच नौ पैंतालीस, तो छः में से चार पाँच गए, छः में से पाँच गए एक, तो इसमें शेषफल बराबर कितना आएगा, शेषफल बराबर, शेषफल बराबर एक आएगा।
अब देखते हैं दोस्तों इस वाले क्वेश्चन में इकाई दहाई सैकड़ा हजार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, पचासी हजार चार सौ पाँच में देखते हैं, इसमें शेषफल जीरो आएगा। कैसे? क्योंकि इकाई संख्या पाँच है। उसके बाद दहा इसमें देखते हैं इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तिरासी हजार पाँच सौ साठ में, तो इसमें भी शेषफल जीरो आएगा क्योंकि इकाई अंक जीरो है। दोस्तों छठा क्वेश्चन है, क्या इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख सात लाख बाईस हजार सात सौ बाईस के अपवर्तक सात ग्यारह और तेरह है। चलिए हल करके देखते हैं। सात एक कम सात, अब अचानक दो संख्या पढ़ रहे हैं तो जीरो लिखकर उसके बाद सात त्रिक इक्कीस, तो बच्चा एक तो बनेगा सत्रह, तो सात दूनी चौदह, सात सात दूनी चौदह, अब कितना बचा तीन, तो बनेगा बत्तीस, तो सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, तो बनेगा इसमें चार बचेगा तो बनेगा बयालीस, सात छः बयालीस। अब ये कितने से कटेगा? अब दोस्तों इसमें भाग देंगे अब ग्यारह से, इसमें भाग देंगे तो आएगा हमारा नौ सौ नौ हज़ार तीन सौ छियासी। अब ये कटेगा तेरह से, तेरह सौ में अब तिरान नौ हज़ार तीन सौ छियासी में भाग देंगे तेरह से तो आएगा हमारा सात सौ बाईस, तो सात सौ बाईस यही आएगा हमारा। तो हो जाए सात ग्यारह तेरह तेरह अपवर्तक है, अपवर्तक है। हाँ दोस्तों सातवां क्वेश्चन है, एक संख्या पाँच सौ छिहत्तर है, इसमें से इसके अंकों का योगफल घटा देते हैं, बताइए कि अंतराल नौ का कितने गुना है। तो देखते हैं अंकों का योगफल, तो पाँच सात और सात पाँच बारह छः अट्ठारह, तो अट्ठारह घटा देंगे इसमें, तो सोलह में से आठ गए आठ, बनेगा छः, छः में से एक गए पाँच, पाँच, पाँच सौ अट्ठावन। फिर पूछ रहा है बताइए कि अंतराल नौ का कितने गुना है, तो पाँच सौ अट्ठावन से भाग को भाग देंगे नौ से, तो नौ छंग चौवन, तो पाँच चार गए एक, अब उतारेंगे आठ, तो नौ दूनी अट्ठारह, तो बासठ गुना, तो अंतरफल अंतरफल नौ का बासठ गुना है। हो गया हमारा आंसर। दोस्तों अगला क्वेश्चन अगले वीडियो में सॉल्व करूंगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और हमारे Education Ranjeet Kumar चैनल को सब्सक्राइब करें।